उत्तरा के गर्भ से परीक्षित पैदा होते हैं, बड़े होते हैं, उन्हें राज सिंहासन दिया जाता है, पांडव भी चले जाते हैं। कई वर्षों तक उन्होंने सूझबूझ से कार्य संभाला राजा परीक्षित ने। एक दिन खजाने की सफाई हो रही थी तो उसमें से एक बहुत ही मूल्यवान मुकुट मिलता है। वो मुकुट जरासंध का था। जरासंध बहुत पापी था। जैसा मैंने कहा, जैसा संग करो वैसे विचार आते हैं। जरासंध का मुकुट राजा को पहनाया गया। पहनाते ही हिंसक भाव आने लगे मन में। राजा ने कहा आज शिकार खेलने चलते हैं। चलिए शिकार खेलने जाते हैं तो जंगल में राजा और सैनिक गुम जाते हैं। सैनिक किसी रास्ते निकल जाते हैं, राजा अकेले पड़ जाते हैं। अब यहां पर बीच रास्ते में उन्हें सबसे पहले दूर से वे देखते हैं कि एक शूद्र हाथ में लाठी लेकर रखा है उसने, एक पैर का बैल है, उसे वो उस लाठी से मार रहा है। नीचे गौ माता पड़ी है अधमरी हालत में, उसे वो बीच बीच में पैर की ठोकर मार रहा है। राजा ने कहा मेरे राज्य में ऐसी क्रूरता का कार्य। उसके पास जाते हैं, तुम कौन हो? शूद्र ने कहा मैं कलयुग हूं। कौन हूं? कलयुग। ये बैल कौन है? ये धर्म है। इसके एक ही पैर। कलयुग में केवल दान से ही धर्म किया जाए। चार जो महत्वपूर्ण धर्म के लक्षण होते हैं, चार, उनमें से एक है दान। बाकी के तीन तप, शौच, ये सब बोले जीव कर नहीं पाएगा कलयुग में। मोह माया छोड़ना, वैराग्य लेना, सुपारी नहीं छूटती किसी से यहाँ पे। मोह माया कहां से छूटे? तो वो ये सब कर नहीं पाएगा, पर दान वो कर सकता है। दान से धर्म बचा रहेगा कलयुग में, और दान से दया बची रहेगी। आप किसी की मदद कब करोगे? जब आपके अंदर दया की भावना होगी। तो महाराज, और ये गौ माता कौन है? बोले ये पृथ्वी है। कलयुग में उसकी यही हालत होगी। राजा परीक्षित ने कहा ऐसा समय आने वाला है तो तुम्हारा मर जाना ही अच्छा है। तलवार निकालते उसे मारने लगते। कलयुग ने कहा मुझ में लाख अवगुण है, पर एक ऐसा गुण है जो कोई युग में नहीं था। कैसा गुण? केवल नाम मात्र से कलयुग में ठाकुर जी की प्राप्ति हो जाती है।
7 दिनों में मुक्ति मिल जाती है जीव को। ये तो बड़ा अच्छा गुण है, पर तुम मेरे राज्य में नहीं रह सकते, तुम मेरे राज्य से बाहर जाओ। कलयुग ने कहा पूरा तो आपका ही राज्य है, मैं कहां जाऊं? बोले वहां जाओ जहां मदिरा पान होता है, जहां चोरी होती है, जहां गलत स्त्रियों के साथ संग होता है, सारे गलत कार्य होते हैं, वहां जाओ। कलयुग ने मन में कहा वो सारे प्लॉट तो मैंने पहले से ही बुक करके रखे हैं। पर कलयुग कहता है अच्छा ठीक है वहां चला जाऊंगा, पर कोई एक स्थान मेरे मन मुताबिक दीजिए। कौन सा स्थान? मुझे स्वर्ण में स्थान चाहिए, सोने में। राजा ने कहा ठीक है, लेकिन वचन दो कि तुम 5000 वर्षों तक अपना असर नहीं दिखाओगे। महाराज हम कहते हैं कलयुग आ गया, कलयुग आ गया, कलयुग आ गया, कलयुग कहां आया? कलयुग की आयु कितनी है? हाँ, 4,32,000। ये कलयुग की आयु है। अभी तक कितने वर्ष हो गए? 5115 वर्ष बस। और 5000 तो राजा परीक्षित ने मांग लिए थे कि 5000 वर्षों तक अपना असर मत दिखाना। तो जिस बच्चे की या जिस इंसान की आयु 4,32,000 है, वो भी 115 वर्ष का छोटा सा बालक है, बिंदु मात्र है केवल। कहां कलयुग आया? पर यह सोचिए कि जो बिंदु मात्र ये हाल है, आज बिंदु मात्र में ये हाल है, तो जब ये बालक यौवन अवस्था प्राप्त करेगा तो क्या हो? तब असल में कलयुग आएगा। अभी कहां, अभी तो कितनी कथाएं हो रही है, सत्संग हो रहे हैं, भक्ति में है जीव। जब ये सब बंद हो जाएंगे ना, तब असली कलयुग आएगा।